कुकू टीवी नमबर वन और नमबर टू एक ही कमरे में रहते थे घड़ी का अलाम सोर सी बजने लगता है अवास सुनकर नमबर वन उठ गया लेकिन नमबर टू अब भी गहरी नीन में था नमबर वन नमबर टू के बिस्तर के पास गया और उसे पुकारने लगा उठो नमबर टू आठ बच चुके हैं लेकिन नमबर टू की नीन नहीं खुली नमबर वन नमबर वन ने नमबर टू के सिर पर हाथ लगाया तो पाया कि नमबर टू का सिर काफी गर्म था लगता है मेरी तब्यद कुछ ठीक नहीं है नमबर वान चलो नमबर टू हम डॉक्टर के पास चलते हैं हेलो डॉक्टर अंकल मेरे दोस्त नमबर टू की तब्यद कुछ ठीक नहीं है ठीक है मैं उसे चेक करता हूं नमबर टू, लगता है तुम्हें फ्लू हुआ है फ्लू, अब मुझे क्या करना होगा चिंता मत करो, मैं तुम्हें दो इंजेक्शन देता हूँ फिर तुम ठीक हो जाओगे डॉक्टर अंकल, आप मुझे दो इंजेक्शन क्यूं दे रहे है वो इसलिए क्योंकि तुम नमबर टू हो इसलिए तुम्हें दो इंजेक्शन लगाए जाएंगे वान और टू डॉक्टर उसे दो इंजेक्शन लगाते हैं घर जाने के बाद ये दवाई लेना मत भूलना और अपना खयाल रखना थैंक यू, डॉक्टर ये लो, नमबर टू, तुम्हारी दो दवाईयां खाओ नमबर वान, मुझे दो दवाईयां क्यों दे रहे हो वो इसलिए क्योंकि तुम नमबर टू हो इसलिए तुम्हें दो गोलियां खानी होंगी वान और टू नमबर दो, अब तुम थोड़ी देर आराम करो नमबर वान, मुझे दो रजाईयां क्यों उड़ा रहे हो क्योंकि तुम नमबर टू हो इसलिए तुम्हें दो दो रजाईयां मिलेंगी वान और टू चलो, नमबर टू उठो और थोड़ा सूप पीलो सूप? हाँ, तुम्हें ठीक भी तो होना है ना? हाँ, मुझे ठीक होना है देखो, नमबर टू मैं तुम्हारे लिए दो कटोरी सूप लाया हूँ पता है, तुम दो कटोरी सूप क्यों लाये हो? क्यों? क्योंकि मैं नमबर टू हूँ इसलिए मुझे दो कटोरी सूप मिलेगा वान और टू बिल्कुल ठीक कहा तुमने अब तुम्हें कैसा मैसूस हो रहा है, नमबर टू? अब काफी अच्छा मैसूस हो रहा है मेरा ख्याल रखने के लिए शुक्रिया, नमबर वान डॉक्टर ने मुझे दो इंजेक्शन लगाए तुमने मुझे दो दवाईयां दी जब मैं सोया, तब तुमने मुझे दो रजाईयां ओढाई और तुमने मुझे दो कटोरी भर कर सूप पीने के लिए दिया मैंने ये सब इसलिए किया क्योंकि तुम नंबर टू हो कैसे हो दोस्तों नंबर टू से मिलो अब हम नंबर टू लिखना सीखेंगे हम नीचे तक एक कव बनाएंगे और फिर एक स्लीपिंग लाइन बनाएंगे आप समझ गए हो है ना चलो फिर ये करते है नीचे तक एक कव और एक स्लीपिंग लाइन ये बहुत आसान था है ना